Hello friends, welcome to industrial E and engineering. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम difference between soft starter and VFD. Soft starter और VFD के बीच के हम डिफरेंसेस देखेंगे दोस्तों दोनों में। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने ऑलरेडी motorstarter पे वीडियो बना चुका हूँ। सॉफ्टस्टार्टर हो, VFD हो या डोल स्टार्टर हो, इस सब पे तो आप उस वीडियो को जाकर देख लीजिए, सो that आपका जो कॉन्सेप्ट है अभी मैं समझाऊँगा उससे अभी अच्छी तरह से समझ में आए। तो सबसे पहला पॉइंट देखते हैं दोस्तों, मेरे पास कुछ पॉइंट्स हमने नोट कर रखा है, इसके थ्रू मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा दोस्तों। तो सबसे पहला जो पॉइंट है बताता है, सॉफ्टस्टार्टर जो होता है दोस्तों वो ओनली मोटर को स्टार्ट एंड स्टॉप कंट्रोल के लिए यूज किया जाता है in case of soft starter. But VFD के केस में स्टार्ट स्टॉप कंट्रोल होता है। उसके अलावा दोस्तों हम मोटर का जो होता है स्पीड को भी कंट्रोल करते हैं VFD के केस में। मोटर का स्पीड को किस तरह से कंट्रोल करते हैं, जैसा कि मैंने आपको VFD में बताया भी है, जब इसके हम सर्किट डायग्राम को डिस्कस करा है कैसे कैसे ये काम करता है। तो इसमें होता है बेसिकली क्या कि हम लोग वेरिएबल वोल्टेज को और फ्रीक्वेंसी को चेंज करते हैं, हम स्पीड को कंट्रोल करते हैं। एज पर रिक्वायरमेंट आप उसको चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि सॉफ्टस्टार्टर जो होता है दोस्तों, आपका एक डिले टाइम दिया गया रहता है कि सॉफ्टस्टार्टर स्टार्टिंग में करंट को लिमिट करने के लिए लाइन में रहता है, आफ्टर 10 सेकेंड, 20 सेकेंड और 52 सेकेंड जैसा कि आप देंगे उसी हिसाब से उतने देर के बाद आपका सॉफ्टस्टार्टर लाइन से हट जाता है। It means वो डायरेक्टली सप्लाई से रन करता है। सॉफ्टस्टार्टर बेसिकली हम लोग इनिशियल स्टेज में स्टार्टिंग करंट को लिमिट करने के लिए ही देते हैं। बट VFD के केस में क्या होता है कि हमारा VFD के केस में जब मोटर को स्टार्ट करते हैं तो जो VFD है थ्रू आउट ऑपरेशन, मतलब लास्ट तक जब तक मोटर रन करेगा उस, उस वक्त तक हमारा VFD लाइन में ही रहेगा। जो सॉफ्टस्टार्टर होता है दोस्तों उसमें हम लोग हार्मोनिक नॉइजेज इंजेक्ट नहीं होते हैं, बट अगर VFD के केस में किया जाए तो होता है। हार्मोनिक नॉइजेज मतलब वोल्टेज और करंट की बात कर रहा है दोस्तों, तो उसमें जो अगर आउटपुट आप देखेंगे तो आपका प्रॉपर नहीं मिलेगा फिल्टर। बट VFD के केस में देखेंगे तो हम लोग जो हार्मोनिक मिलता है उसमें हार्मोनिक उसमें क्या होता है कि एक्स्ट्रा फिल्टर लगाकर हम उसको रिड्यूस करते हैं VFD के केस में। जब इसका सर्किट डायग्राम देखेंगे, ब्लॉक डायग्राम जो मैंने समझाया है कैसे वर्क करता है, तो उसमें हमने सब फिल्टर को डिटेल में बात कर रखा है दोस्तों। अगर सॉफ्टस्टार्टर की बात करें VFD के कंपेरिजन में तो ये ज़्यादा महंगा नहीं होता है दोस्तों। ये VFD जो है बहुत ही महंगा आपका स्टार्टर है। अब स्पेस रिक्वायरमेंट की बात है दोस्तों, तो इसमें भी जो होता है हमारा वो कम स्पेस एक्वायर करता है, VFD के ज़्यादा करता है। इसका जो इस VFD जहाँ भी रहेगा दोस्तों वहाँ एसी की ज़रूरत पड़ती है आपको कूलिंग के लिए, क्योंकि जो उसके अंदर सर्किट इस तरह का होता है दोस्तों कि हीटिंग ये ज़्यादा करता है। बट इसमें सॉफ्टस्टार्टर में ऐसा कुछ नहीं, नॉर्मल टेम्परेचर पे भी रह सकता है। नेक्स्ट है एनर्जी सेविंग। तो सॉफ्टस्टार्टर के केस में एनर्जी सेविंग जो होता है दोस्तों कम होता है, VFD के केस में ज़्यादा होता है। तो इसका वजह यही है दोस्तों कि सॉफ्टस्टार्टर में हम लोग को कुछ कंट्रोलिंग का जो मोटर का स्पीड का नहीं प्रोविजन है, बट VFD के केस में हम आप वोल्टेज को चेंज करके, फ्रिक्वेंसी को चेंज करके आप आरपीएम को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि दोस्तों एनर्जी का जो है सेविंग होता है। बट इसमें ऐसा कंट्रोलेबल नहीं है, इसमें कंट्रोल कर सकते हैं। इसके इस अलावे, इस पॉइंट के अलावे भी अगर देखें दोस्तों तो जैसे Softstarter के केस में क्या होता है कि एसी वोल्टेज सप्लाई को रेगुलेट किया जाता है आपको थायरिस्टर के हेल्प से। बट VFD के केस में क्या होता है दोस्तों कि हम लोग एसी को पहले डीसी में कन्वर्ट करते हैं, फिर डीसी को एसी में कन्वर्ट करके हम डिजायर्ड वैल्यू को पाते हैं। तो VFD के केस में ये सब हमने डिस्कस कर रखा है दोस्तों। इसके सर जो ब्लॉक डायग्राम आपको समझाया कैसे काम करता है, इन सब डिटेल्ड में रखा है दोस्तों, आप प्लीज़ उसे वीडियो जाकर देख लें। फिर अगर Softstarter की बात करें तो ये जो है दोस्तों हमारा, ये जो सप्लाई को सप्लाई वोल्टेज वैरी करता है आपका Softstarter के केस में। बट इसमें क्या होता है दोस्तों, voltage as well as frequency vary करता है। नेक्स्ट Softstarter की बात करें तो इसमें जो होता है दोस्तों स्टार्टिंग टॉर्क आपका मीडियम, लो टू मीडियम रहता है। बट VFD के केस में बात किया जाए तो बहुत ही ज़्यादा रहता है दोस्तों स्टार्टिंग टॉर्क। इसमें क्या होता है दोस्तों कि इसमें हमें कुछ एडिशनल फिल्टर्स की ज़रूरत नहीं पड़ते हैं, बट VFD के केस में हमें एडिशनल फिल्टर का ज़रूरत पड़ता है। फिर अगर इसकी बात करा जाए तो ये हमारा जो होता है कि मोटर को कंट्रोल कांस्टेंट स्पीड में रन करने के लिए हम Softstarter को यूज करते हैं। इसमें Softstarter में क्या है कि हम मोटर के स्पीड को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। बट VFD के केस में क्या होता है, इसको यूज इसलिए करते हैं कि जो मोटर का स्पीड है उसको वेरिएबल हो सके। इट मीन्स आपका रिक्वायरमेंट अगर टेन आर पी एम है तो टेन पे चलाए, या वन थाउजेंड है तो वन थाउजेंड पे चलाए। एज पर रिक्वायरमेंट आप VFD के थ्रू आप मोटर को कंट्रोल कर सकते हैं स्पीड को। तो ये रहा दोस्तों डिफरेंस। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। थैंक यू सो मच दोस्तों।